हलो हाई फ्रेंड मैं बिट्टू तीवारी फ्रेंड आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पे स्वागत है इससे पहले फ्रेंड आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आग तक इस question को. Let P be a polynomial in one complex variable. Suppose all zeros of P are in the upper half plane. H is equals to Z belongs to complex number. Such that imaginary part of Z is greater than 0. Then first option imaginary part of kiska P' Z upon P' Z ka क्या हो जाएगा greater than 0 for Z belongs to real number real part इसका ले ले आयो टाइम to P' Z upon P' Z वो क्या आएगा? less than 0 आएगा for Z belongs to real number तीसरे option के अंदर के अंदर के था imaginary part of P' Z upon P' Z always greater than 0 for Z belongs to complex number with imaginary part of Z is less than 0 and fourth option के था imaginary part of P' Z upon P' Z always greater than 0 for Z belongs to complex number with imaginary part of Z always greater than 0 इस question को करते हैं बिल्कुल आसान सा question है देखेए अब सबसे पहले क्या आप बोला गया है P' हमारी क्या है? polynomial है किसके अंदर? one complex variable के अंदर तीक है? और उसके जो root है तीक है? उसके जो 0 है उसके जो roots है आएंगे वो क्या आएंगे? पोजिटिव आएंगे अपर हाफ प्लेन का मेंस यह होता है कि यह अपर ही रहेगा इसके नीचे नहीं आएगा यह क्या होता है? अब यहां पर बात आगे कि जो है imaginary part गत्रदें 0 आपको लेना है एक ही complex variable के अंदर आपको लेना है जब हमें एक ही complex variable के अंदर लेना है तो हम polynomial को ले लेते हैं देखिए हम कि इस तरीके का polynomial उठाएंगे P Z E G cos 2 Z minus lambda 1 Z minus lambda 2 and so on Z minus lambda N ठीक है? अब यहां पर यह सारी चीज़े होगे means जब हम Z minus lambda 1 E G cos 2 0 करेंगे तो Z E G cos 2 क्या आएगा? lambda 1 आजाएगा अब हमें lambda को भी defined करना पड़ेगा यहां पर lambda हमारी बहरी करती है 1 है, यहां पर 2 है, इस तरीके से यहां पर है, ठीक है? अगर हम lambda K को defined करें lambda K equals to A K plus Iota, यह भी तो हो सकता है यह complex के अंदर आजा है, इसके रूप ठीक है, Iota into B K, और K जो है आपका क्या होना चाहिए, यह B K B K आपका क्या होना चाहिए? greater than 0 होना चाहिए, तभी तो जो है आपका Y जो होना चाहिए, हमेशा क्या होना चाहिए? greater than 0 यह तो आपका Y का ही तर्व तो है इस लिए जो है, इस नंबर को भी greater than 0 आपको लेके चलना पड़ेगा, ठीक है? और यहां पर यह ने को लिए इसके अंदर तो है इसका मतलब यह है एक बार हमें क्या करना होगा पॉइंट हमें real number से लेके चलना पड़ेगा और दूसरी बार जो है हमें point कहां से लेके चलना पड़ेगा complex number से लेके चलना पड़ेगा तो सबसे पहले हम चलेंगे जब हमारा point कहां से बिलांग करता है set of real number से बिरांग करता है तो देखें क करते हैं, P-Z जैसे माले जे DDX आपका होता था, 21 इंटू सेकेंड आपको डिफ्रेंसीयरशन करना होता था, तो आप क्या करते थे, फ़र्स को बाहर कर लेते थे, एक बाज बाद का सेकेंड का करेंगे तो किया मिलेगा हमें मिलेगा तो यहां पर मिल जाएगा यह तर्म मींस गायब हो जाएगा पहले वाले में किया मिलेगा ? Z-0 2 and so on Z-0 N ठीक है एक तर्म को और लिख लेते हैं Z-0 3 and so on Z-0 N ठीक है अब यहां पर बात यह अगई आफ बारी-बारी से भीत तो कलना पड़ेगा प्लस अब यहां पर सेकन्ड वाल्य के अंधर जबिस्का करेंगे यह वाला गायव हो जाएगा यह सारे तरम बचे रहेंगे तो मेंस क्या मिलेगा ? inks क्या मिलेगा ? Z- two, और यहां पर N- 1 तक मिलेगा वहां पर हमें क्या करना है P- Z upon P- Z करना है मिल्स इसके हर एक के नीचे क्या करना है इस number से divide करना है जब हम इस number से हर एक की नीचे divide करेंगे तो यह टर्म तो सेम रहेगा उसके अंदर जो है नीचे क्या बचेगा 1 upon Z minus लेबडावन बच जाएगा ठीक है क्या बचेगा वन आपउन जेड लेडावन पहले तरह में बचेगा डूसरे वाले तरम में जब यहा पे एक सब्सक्राइब करता है तो हमें मिलीगा वान एक वाट्रम के अंस आपोन येड माइनस लेबडा या मैowग से करता है नंबर से एक एक आप हैं समेशन लेकर के लिख देते हैं तो देखिए क्या से मिलें देखा हुआ चलिए देखे लिखते हैं पी डैस जैड़ा पॉन पी जैड़ इजी कोस्टू समेशन के गोइंग फ्राम वन तो एन वन अपॉन जैड़ माइनस लेंड़ा के और जो हमें लेंड़ की बैलू लेंड़ के जिखा था मानें ने किया क्या AK PLUS Lambda IOTA BK फिर BK is greater than 0 ठीक है यहां पर जो आपका point bk है वो क्या होने चीए greater than 0 जो आपकी यह condition बोलती है ठीक है अब यहां पर Lambda की की बालू जो है हमें यहां पर पुट करेंगे Lambda की की बालू जैसे हमें यहां पर पुट करेंगे देखिए हमें क्या मिलेगा एधिकोस्टू समेशन के गुएंग फ्राम वन टू एन वन अपॉन जेड़ माइनस A के माइनस आयोटा B के ठीक है यह हमारा हो जाएगा भी इसको एक साथ कर लेंगे और इसको एक साथ कर लेंगे अब नीचे हमें जो है आयोटा मिल गया है आयोटा को हमें क्या करना है रिमूब करना है इसको रिमूब करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा z minus ak plus iota bk upon z minus ak plus iota bk से उपदीचे multiply करना पड़ेगा easy question क्या हो जाएगा summation k going from 1 to n z minus ak plus iota bk upon a minus b a plus b a square minus b square यहाँ पर minus iota square क्या हो जाएगा minus 1 minus minus क्या हो जाएगा plus हो जाएगा z minus ak का बोली square plus bk square ठीक है यह आपका हो जाएगा यह आपका हो जाएगा अब यहाँ पर क्या करता है कि imaginary part क्या देखे हम अगर हम imaginary part इसका देखे तो इसका imaginary part क्या है bk upon z minus ak का बोली square प्लस bk का बोली square यही मिलेगा हमें अब यहाँ पर इसके दो imaginary part को देख लेते हैं और real part को भी देख लेते हैं ठीक है तो चलिए देखते हैं इसके real or imaginary part को इसका जब हम करेंगे imaginary part सबसे पहले पुछा गया imaginary part आप किसका P-Z upon P-Z का ठीक है करते हैं क्या मिलेगा imaginary part इसका summation K going from 1 to N B-K upon Z-A-K का whole square plus B-K square ठीक है यह आपको मिला है और आपको पता है जो आपकी B-K की value है वो क्या है always greater than 0 है यह आपकी quantity greater than 0 है यह square है यह square है यह positive है और इसका square भी कर दिया गया है मान लिजिए आप जो है जड़ी कोश्टू ले लेते हो A-K तो इस case में यहाँ पे तो 0 मिलेगा यहाँ पे मिलेगा B-K upon 0 plus B-K का whole square फिर भी आपको क्या मिल जाएगा B-K मिल जाएगा जो की आपने क्या सपोच किया है यह क्या है greater than 0 है इसका मतलब जो है आप कुछ भी करोगे फिर भी इसका जो answer आएगा हमेशा क्या मिलेगा जीरो और कब मिल रहा है जब आपका जो पॉइंट है वो कहां से बिलांग करता है रियल नंबर से बिलांग करता है यह भी कंडिशन आपकी है ठीक है imaginary part आप P-Z upon P-Z upon P greater than 0 for Z belongs to real number क्या इसका imaginary part जो है greater than 0 है हाँ इसका जो imaginary part है वो क्या है greater than 0 है और कब है जब हमारा point जो है real number से बिलांग करता है ठीक है इसलिए जो हमारा पहला option क्या हो चुका है पहला option हमारा सही हो चुका है अब आ रहते हैं अपने second option के उपर क्यों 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 हमारा second option है इसके अंदर जो हमें point की बात की लिए है वो भी हमारा point real number से ही बिलांग करता है अब इसके अंदर क्या करना है इसमें जो आपने pड़ेस z upon pड़ेट क्या है उसके अंदर आपको क्या करना है आयोटा से multiply करना है multiply करने के बाद उसका real part calculate करना है तब आपको सारी बेर बताने है ठीक है पहले हमें क्या करना होगा इसके अंदर आयोटा से multiply करना पड़ेगा तो करेंगे आयोटा से multiply यह हमारा क्या है पड़ेस z upon pz है जब इसके अंदर आयोटा से multiply करेंगे यह आयोटा पड़ेस z upon pz is equals to summation k going from 1 to n ठीक है z minus ak इसके अंदर तो आयोटा हो जाएगा z minus ak और आयोटा square value minus 1 minus bk upon z minus ak का whole square plus bk का whole square ठीक है यह हमारा हो चुका है अब यहाँ पर क्या करना है इसके real part का calculation करना है इसका जो real part हो जाएगा वो क्या मिलेगा real part of iota p dash z upon pz is equals to summation k going from 1 to n minus bk upon z minus ak का whole square plus bk का whole square यह हमारा हो जाएगा आप यहाँ पर कहता है कि जो हमारा bk क्या है greater than zero है इसकी value जो हमारी क्या positive आएगी positive के अंदर जब हम किसी negative number से multiply कर देंगे complete जो हमारा इंजरूगा क्या हो जाएगा negative number ही आएगा ठीक है negative number आएगा मतलब इसकी जो value हो जाएगी negative हो जाएगी negative हो जाएगी इसका मतलब यह क्या है less than zero है ठीक है complete quantity इसकी negative आजएगी तो यह हमारा क्या हो जाएगा zero से less हो जाएगा option पर आजाते हैं कहता इसका जो imaginary part है क्या इसका जो imaginary part है वो क्या है less than zero है कब जव हमारा जो point है कहां से बलांग करता है रेल मिलांग करता है बिल्कुल सही बात है और हमने calculate करके देख भी लिया इसकी जो value है वो क्या है less than zero है कब जब हमारा point जो है रेल नमबर से बलांग करता है स्लिए हमारा ग個 Tuesday अधर ही सब्सक्राइब करेंगे तब क्या हमें मिलता है यहीं से हमारा चेंजिंग हो जाएगा और यहां पर क्या करना पड़ेगा जैड़ीस कोष्ट्टू X प्लस आयोटा Y यहीं से कोष्ट्टो समेशन K गोईंग फ्रांघ वежन कोष्ट्टू 1 अपॉन X फ्लस्टा Y मैनस इसकी वहाहिका है A k plus A of B k ठीक है आयोटा वाले तर्म को एक साथ करेंगे और जो आयोटा से free है उसको एक साथ करेंगे इसी कोश्टू समेशन k going from one to n one upon x minus A k plus A of y minus B k यह हो गया अब नीचे हमें क्या दिखाई दे रहा है आयोटा दिखाई दे रहा है और इस आयोटा को हम रिमूप करने की कोशिस करेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा इसके conjugate से नमें उपर नीचे multiply करना पड़ेगा means x-ak-y-bk upon x-ak-y-bk नीचे तो हमारा क्या हो चुका है a plus b और a minus b a minus b a plus b का जो formula इसके अंदर हम apply करेंगे और देखें क्या मिलेगा एजी कोश्टू summation k going from 1 to n x-ak minus iota y-bk upon x-ak का holy square और जो है क्या मिलेगा minus iota square इसको क्या कर देगा plus कर देगा y-bk का holy square ठीक है यह हमारा हो जाएगा ठीक है अब यहाँ पे यहनोंने भी बात बोली है कि कि y आपका है वह क्या है greater than 0 ay jih पर जो आपको भी निखाया यह यह आपका LEAR पी बात कि गई क्या यहाँ पर विहल एज्जनरी पार्ट के सिर्फ बात की गई तो इसका इमेजनरी पार्ट हों निकाल देंगे इमेजनरी पार्ट आफ पीडस जड़ अपॉन पीजड़ इती कोस्टूं समेशन के गोईंग फ्राम वन तो एन माइनस वाई माइनस बीके या फिर जो है हमें चलिए भी ऐसी करते हैं अपन एक समाइनस एक का होली स्क्वाइर प्लस व कोल स्क्वाइर फिक है यहां पर क्या है जो हमने कालकूलेट किया है यहां पर आपका आपकी क्या है डिरो क्वाइंटी है बी के जो है आपकी क्या है greater than zero quantity है ठीक है यह आपका हो गया अब यहाँ पे कहता है कि जब इसका जो है इन्होंने क्या बोला है imaginary part जो है क्या है greater than zero है ठीक है क्या कहा गया है इसके इंदर imaginary part जो है greater than zero है य आपकी positive quantity है बी के जो है आपका क्या है positive quantity है तो य को ले लीजिए आप 2 और बीके को आप ले लीजिए 1 तो 2-1 क्या मिलेगा 1 देखिए क्या मिलेगा 2-1 1-1 आपान x की बैलू-1 की बैलू अभी रहने दीजिए और इसका square प्लस y की जो बैल हो है वो क्या add 2-1 का whole square ठीक है तो मैनस अभी इसको जो आप एक के ले लीजिए तो यहां पर term हो जाएगा 0 और यहां पर 2-1 करोगे तो क्या मिलेगा 1 और यहां पर complete क्या मिल जाएगा minus का 1 ठीक है क्या मिलेगा आपको minus का 1 मिल जाएगा या फिर आप ऐसा कर सक मारे अच्का क्या करोगे इस के घह सकर करोगे के इसके अदर माइनस करा करोगे तो यह सब्का मиеज़यों कि आपको यहां पर यहां पर दीक है माइनस वाई के लिखें या फिर Y के मादस भी लिखें कुछ भी कोई effect हमारा नहीं पड़ेगा यहां पर जो है Z की value जो है क्या है मिनस Y की value अगर लेले, क्या लेलें, y की बैलो अगर हम नेगेटिव लेलें, नेगेटिव लेले से हमारा यह टरम क्या हो जाएगा, पोश्टिव बन जाएगा यह जित, यहाँ पर क्या हो जाएगा, आप ऑन, x-1k का होली स्क्वाइर, प्लस y-y-b, means y को हमने किस से रिप्लेस कर दिया है, माइनस y से रिप्लेस किया है ठीक है अब यहाँ पे एकसी जी कोश्टों अगर हमें के लिखें तो यह टर्म हमारा हो जाएगा 0 और यहाँ पे इसका स्कुल है तो कुछ न कुछ लिखें तो मिलेगी इसलिए ओहाँ पे माइनस 1 का स्कुल है तो यहाँ पे यहाँ प्लॉगम के लिखें कोई फटनेगा एक वर से तो जो है क्या हो जाएगा कैंसल हो जाएगा और यह कम मिला है जब हमने य को माइनस वाइस से रिप्लेस किया है ठीक है अगर हम य को बर्टर दैन जीरो ले ले उसकेस में अभी हमने देखा कि जो है हमारा क्या हो जा रहा था लेस दैन जीरो हो जा रहा था जो कि क्या हो हमारा इसका पार्ट जो है इमेजनरी पार्ट आप पीड़ेड़ अपान पीजड क्या रहा था लेस दैन जीरो बठ हमें जो है क्या किया जब हमने वाइल को माइनस वाइस से रिप्लेस किया उसकेस में जो हमारा इमेजनरी से छोटा है जल्स सी आप्शन हमारा जो है सही हो जाएगा चौत्य आप्शन के अंदर के इमेजरी पार्ट जोगा इसका ग्रेटर देन जीरो होगा तब यह चीज वैलिड होगे जी नहीं ऐसा नहीं हो सकता है इसका पहला दूसरा और तीसरा आप्शन करेक्ट आप्शन है थ